Hello friends, my name is Mahendra और आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel पे, that is Taxxcenter. ये वीडियो बेसिकली क्यों बना रहा हूँ, मेरे ही स्टूडेंट्स लोग बोल रहे थे कि सर टैक्स में अभी जैसे कि पेपर पोस्टपोन हो गया है, कैसे प्लान करें, क्या नहीं करें, तो उसके बारे में एक वीडियो है कि how to score exemption in tax. Sir आप कौन होते हो एग्जेम्पशन के बारे में बताने वाले? तो मेरा बेसिकली अपना स्टोरी बता देता हूँ कि सीए फाइनल में 3 टैक्स के रिलेटेड पेपर थे, और इनडायरेक्ट टैक्स मतलब जो जीएसटी होता है, इंटरनेशनल टैक्स और डायरेक्ट टैक्स, तीनों में एग्जेम्पशन थे, सीए इंटर में था। तो फिर मेरा टैक्स के रिलेटेड थोड़ा एक्सपीरियंस अच्छा है, इतने टाइम से टैक्स में ही काम कर रहा हूँ, आर्टिकलशिप भी टैक्स में ही किया था। Then जो आपका इंस्टाग्राम पे इतने टाइम से 2-3 साल से टैक्स के रिलेटेड काम कर ही रहा हूँ, जिसकी वजह से आप सब लोग कनेक्ट हुए हो। तो बेसिकली उसकी वजह से मैं आपको थोड़ा बहुत गाइड कर सकता हूँ, शायद इसमें से कुछ चीज़ें आपके लिए हेल्पफुल हो जाए, शायद नहीं ऑब्वियसली होगी, बट लर्निंग एटीट्यूड रहेगा तो सब चीज़ें हेल्पफुल हो सकती है। एंड में कौन से Sequence में आपको चैप्टर करना है, Test series वगैरह लेना है या नहीं लेना है, पास्ट पेपर कैसे सॉल्व करने हैं, टोटल इनकम के सर वो बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं उनका क्या करना है, सबके बारे में इन डिटेल बात करेंगे। पर सबसे पहले ये समझते हैं कि जो टैक्स वाला सब्जेक्ट है उसमें सर प्रॉब्लम क्या आती है। सबसे पहले ये बताओ कि जो प्रॉब्लम क्या है टैक्स के सब्जेक्ट में। सर सब सब्जेक्ट वैसे ही तो है नहीं, पर टैक्स एक स्पेशल सब्जेक्ट है जिसमें अपने को थियरी और प्रैक्टिकल दोनों एक साथ पढ़ना पड़ता है। मतलब अपना टैक्स है तो एक कानून, एक लॉ का सब्जेक्ट है, पर उसमें बहुत सारे प्रैक्टिकल न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी होते हैं, करेक्ट है। जैसे मैं इनकम टैक्स की स्पेसिफिकली अगर बात करता हूँ तो उसमें आप देखोगे कि टोटल इनकम के क्वेश्चन, पीजीबीपी के क्वेश्चन, कैपिटल गेन्स के क्वेश्चन, ये सब प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। पर कुछ कुछ थियरी भी पूछते हैं, मतलब पढ़ना अपने को थियरी पढ़ना है पर उसका एप्लीकेशन अपने को प्रैक्टिकल फॉर्म में करना है, करेक्ट। पढ़ना अपने को थियरी है पर उसका एप्लीकेशन अपने को प्रैक्टिकल फॉर्म में करना है, तो ये एक थोड़ा सा दिक्कत आ जाता है ये सब्जेक्ट में, तो उसको डील कैसे करें हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहला तकलीफ क्या है, ये थियरी और प्रैक्टिकल वाला तकलीफ है। ये दिखता नहीं है इतना बड़ा तकलीफ, बट जब अगर आपने सिर्फ थियरी पढ़ा, आपने वीडियो लेक्चर सुना, पर आपने अगर क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं की तो एग्जाम में भाई आपकी लग जाएगी। कैसे बोल सकते हो? क्योंकि भाई बहुत सारे स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड है कि जो जो प्रैक्टिस किए बिना एग्जाम में जाते हैं, अनलेस आप बहुत लकी नहीं हो, आपकी लग जाएगी एग्जाम में। मतलब आप एग्जाम देने जा रहे हो इसीलिए जा रहे हो कि वापस आपको देने जाना है, तो आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक ये दिक्कत रहेगी। तो सर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, सर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस कहाँ से प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिकल क्वेश्चन को कहाँ से प्रैक्टिस करें? CA inter वालों की बात करो भाई, देखो इंस्टीट्यूट ने आपने जब रजिस्ट्रेशन करा है इंस्टीट्यूट के पास, आपको कौन कौन सी बुक दी?
सर स्टडी मटेरियल दिया, तो सबसे पहले तो स्टडी मटेरियल से क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे और कहाँ से करोगे मेरे भाई? स्टडी मटेरियल का हर क्वेश्चन आपको हाथ से एक बार प्रैक्टिस करना जरूरी है। सर आपने किए थे क्या? भाई 2-3 बार किए थे, उसके बिना नहीं हो पाता है। ऐसा नहीं है नहीं हो पाता, हो भी सकता है, पर भाई रिस्क लेने जाना है क्या वहाँ पे? रिस्क लेने अपने को नहीं जाना। अपने को क्यों जाना कि श्योर शॉट अपने को सक्सेस मिले, भले ही 70 नहीं आए, 55, 58, 60 आ जाए चलेगा, पर अपने को सक्सेस पास होना गारंटी है, पास होना चाहिए। इसके लिए प्रैक्टिस करना है। सबसे पहले स्टडी मटेरियल में जितने क्वेश्चन है वो सब अपने को आने चाहिए। करंट ईयर का RTP जो है, करंट ईयर का रिवीजन टेस्ट पेपर है, वो अपने को सॉल्व करना है, करेक्ट है। मॉक टेस्ट पेपर है वो अपने को सॉल्व करना है। और लास्ट क्या आ जाता है, कुछ पास्ट एग्जाम के पेपर आपको इसीलिए सॉल्व करने हैं, ऐसे बैठ के सॉल्व नहीं कर रहे तो एटलीस्ट आपको देख लेना है हर चीज कि भाई कौन से क्वेश्चन, मतलब कौन से पेपर पैटर्न जो बोलते थे ना अपन स्कूल में, वो वाली बात है कि कौन से चैप्टर में से कितने मार्क्स का पूछ रहे हैं, किस Sequence में क्वेश्चन आ रहा है, TDS advance tax के क्वेश्चन कहाँ पे वो थियरी पूछ लेते हैं, कहाँ पे GST का क्या चीज पूछते हैं, वो अपने को पता होना चाहिए। इसीलिए अपने को पास्ट पेपर एक बार देखना जरूरी है। ये सब आपको इतना बड़ा दिख रहा रहेगा, मैं अभी बोल रहा हूँ, मैं आपको लास्ट में एकदम कंसाइज, लास्ट में एकदम क्या कर दूंगा, एकदम समराइज कर दूंगा कि ये ये चीजें कर दो आपको सक्सेस मिल जाएगा, कोई टेंशन नहीं। सबसे पहले मैंने क्या बोला, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें अपने को थियरी तो पढ़ना ही है, साथ साथ में प्रैक्टिकल सॉल्व करना है। तो प्रैक्टिकल कहाँ से सॉल्व करें, तो स्टडी मटेरियल ले लो, कहीं से कुछ मैं आपको अलग क्वेश्चन देता हूँ, कोई और अलग टीचर क्वेश्चन देता है, लास्ट प्रायोरिटी पे रखना, पहले प्रायोरिटी पे आपको क्या रखना है, study material, revision test paper, mock test paper और पास्ट एग्जाम पेपर के क्वेश्चंस देख लेना, ताकि पता चले कि किस Sequence में एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। ये करेक्ट है, थियरी प्रैक्टिकल है, ये करेक्ट है। फिर एक और सबसे बड़ी चीज आती है कि बहुत लोगों की कंसेप्चुअल क्लैरिटी नहीं होती है सब्जेक्ट में। ये सब्जेक्ट में कंसेप्चुअल क्लैरिटी नहीं होती बहुत सारे स्टूडेंट्स की, मतलब वो लोग ने रीड किया है पर उनका इम्प्लीकेशंस नहीं पता कि ये सेक्शन का कहाँ कहाँ पे इम्प्लीकेशन हो सकता है, करेक्ट है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको एकदम इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग लेनी पड़ेगी। मैंने स्टडी मटेरियल से डायरेक्टली ICAI के स्टडी मटेरियल से मैराथन यूट्यूब पे डाला हुआ है, इनकम टैक्स का स्टार्टिंग के 10 चैप्टर जो है, 10 चैप्टर का मैराथन डाला हुआ है। नेक्स्ट पार्ट आने वाला है कुछ टाइम में, तो वहां से आप कवर कर सकते हो, ठीक है। तो वहां से आपको स्टडी मटेरियल से पता चल जाएगा, हर एक line by line study material का कवर हो जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि कहाँ से क्या चीज लिंक है। अगर फर्स्ट टाइम भी देख रहे हो तो भी बहुत सारे कंसेप्ट आपको क्लियर हो सकते हैं वहां से, ठीक है। तो एक अभी यहाँ तक हम लोग ने क्या देखा, थियरी प्लस प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल कहाँ से करें वो मैंने बता दिया, यहाँ से कर दो। इसके बाद एक्स्ट्रा टाइम मिलता है तो आपको जहाँ से करना है वहां से करो, पर पहले सबसे पहली प्रायोरिटी यही होनी चाहिए।
उसके बाद आता है कि एक कंसेप्चुअल क्लैरिटी बहुत बड़ी चीज़ है टैक्स में, आपको हर कंसेप्ट का मतलब पता होना चाहिए, कहाँ से क्या लिंक है वो सब पता होने चाहिए। और टू मच सिलेबस का सॉल्यूशन क्या है सर? टू मच सिलेबस है, टैक्स का सिलेबस बहुत बड़ा है सर, 4-5 बड़ी बड़ी बुक्स दी थी हम लोग को जब हम लोग ने रजिस्ट्रेशन किया। तो इसका क्या सॉल्यूशन है? इसका एक ही सॉल्यूशन है, आपको अपने समरी नोट्स बनाने पड़ेंगे। समरी नोट्स सर क्या होता है, जब मैं बुक पढ़ रहा हूँ तभी उसमें बहुत सारी ऐसी चीज होती है जो बार बार रिपीट होती है। जैसे मैं फॉर एग्जांपल बताता हूँ, चैप्टर 1 इनकम टैक्स का मैं बता रहा हूँ, उसमें आपको steps to computation of total income दिया है। क्या स्टेप्स है? रेसिडेंशियल स्टेटस निकालो, उसके बाद आप क्या करो, उसके बाद आप टोटल 5 हेड में डिवाइड करो, फिर 5 हेड का कंप्यूटेशन करो, फिर उसके बाद क्लबिंग का एप्लीकेशन करो, सेट ऑफ का एप्लीकेशन करो, उसके बाद आपको क्या करना है, डिडक्शन डालो। यही सेम की सेम 3 पेज की जो स्टेप्स है वो चैप्टर 14 में भी दी हुई है। चैप्टर 14 मतलब computation of total income, chapter 12 जो आपके बुक में है उसमें भी दी हुई है। और साथ साथ में ये सब स्टेप के ऊपर सब चैप्टर भी है, करेक्ट है। जैसे रेसिडेंशियल स्टेटस अलग चैप्टर है, क्लबिंग अलग चैप्टर है, सेट ऑफ अलग चैप्टर है। तो भाई एक ही चीज को बार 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 क्यों पढ़ रहे हो? एक बार जब आप अपने समरी नोट्स बनाओगे तो उसमें सिर्फ एक बार ही लिखोगे, करेक्ट है। यहाँ पे अगर आप मॉड्यूल देखोगे तो उसको 3-4 बार लिखा रहेगा, करेक्ट है। 3-4 बार लिखा है, उसकी वजह से क्या प्रॉब्लम हो रहा है, उसकी वजह से आपको लग रहा है कि इतना बड़ा सिलेबस है, बट सिलेबस उतना बड़ा नहीं है जितना वहां पे मल्टीपल बार लिख लिख के लिख लिख के बड़ा कर दिया है, करेक्ट है। तो अपने समरी नोट्स अभी आपने मेरे साथ जिसने एनरोल किया है उसको मिल गए रहेंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर मैं तो अभी भी ऐसा प्रेफर करता हूँ कि आप खुद मॉड्यूल से बैठ के खुद के बनाओगे तो वो सबसे बेस्ट रहते हैं भाई। कोई भी क्लासेस, मैं हूँ, कोई बहुत बड़े टीचर है, कोई भी है, XYZ, नहीं फर्क पड़ता, खुद के जो होते हैं वो खुद के होते हैं, करेक्ट है। टू मच सिलेबस का सॉल्यूशन क्या है, अपने नोट्स बनाओ और उसको रिवीजन करते रहो। सर कितनी बार रिवीजन करना है, ये टू मच सिलेबस के रिलेटेड ही आ जाएगा कि कितनी बार रिवीजन करना है। देखो 100% श्योर शॉट सक्सेस चाहिए 5 बार, 5 बार। इस बार तो भाई मौका भी है, पेपर पोस्टपोन्ड हो गए हैं, 5 बार रिवीजन कर लोगे तो आपके टिप्स पे रहेगी चीजें, आपको सब चीजें याद रहेगी। नहीं तो प्रॉब्लम क्या होगा इनकम टैक्स में, कहीं पे रेट अलग है, कहीं पे सरचार्ज का रेट अलग है, कहीं पे डेट्स अलग अलग है, कहीं पे सेक्शन नंबर अलग अलग है, कुछ कुछ सेक्शन तो याद करने ही पड़ेंगे, कोई दिक्कत की बात है नहीं उसमें। तो फिर उसके लिए रिवीजन कितनी बार, 5 बार। मेरा आइडियल चीज रहता था कि 5 बार कर लो, तो उसमें क्या होता है कि अपने को बहुत सारी चीजें ऑन the टंग याद हो जाती है, ऐसे ही मतलब नींद से उठाओगे तो भी आपको याद रहेगी, तो उसके लिए वो काम आता है। तो आपको रिवीजन कितनी बार करना है, 5 बार कर देना भाई, काम आती है चीज, ठीक है। फिर एक और चीज आती है सर, हम लोग जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो MCQs का क्या करना है। MCQs आजकल पूछे जाते हैं 30 मार्क्स के। ICAI ने वो केस सिनेरियो बेसिस और नॉर्मल 100 MCQ दिए हैं for income tax, correct. Case scenario basis के MCQ है और नॉर्मल भी MCQ 100 MCQ कुछ दिए हुए हैं, उसकी मैं PDF set solution की अपने टेलीग्राम चैनल में डाल दूंगा। सॉल्यूशन मैं लिख रहा हूँ, जैसे मैंने 20-25 क्वेश्चन सॉल्व किए थे आपके लिए, 1-2 दिन में मेरे हो जाएंगे। मैं एक सेकंड आपको बता देता हूँ।
तो इसके ऊपर चाहिए तो मैं वीडियो भी एक बना दूंगा, सॉल्यूशन कैसे करें, और इसके रिलेटेड क्वेश्चन जो मैं बोल रहा हूँ कि मैं ये मेरे टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा। क्वेश्चन नंबर 1 MCQ कैसे सॉल्व किया है, क्वेश्चन नंबर 2 कैसे सॉल्व किया है, क्वेश्चन नंबर 3 कैसे किया है, ऐसे मैंने एक शीट बना रहा हूँ। कल मैं बैठा था, कुछ मैंने 20-25 क्वेश्चन सॉल्व किए थे, 2-3 दिन में मैं ये सब सॉल्व कर दूंगा टाइम निकाल निकाल के। और ये आपको शीट मिल जाएगी मेरे टेलीग्राम चैनल पे या फिर मेरी वेबसाइट पे, जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, फ्री रिसोर्स रहेगा। तो यहाँ पे हम लोग MCQ कौन से करें भाई, वो 100 MCQ और जो केस सिनारियो बेसिस वाले MCQ है सबसे पहले वही करना। उससे पहले कोई भी प्रोफेसर, चाहे मैं दे रहा हूँ या कोई भी दे रहा है, अपने को नहीं करना है, सिर्फ वही करना है। उसके बाद अगर आपको लग रहा है भाई सफिशिएंट टाइम है मेरे पास, मैं और भी कर सकता हूँ, तो आपको जो सही लगे वो आप कर सकते हो। पर सबसे पहले आपको, क्योंकि ये भी मोर देन इनफ है भाई 100 MCQ करना, उसके बाद वो केस सिनेरियो वाले बड़े बड़े 20-25 MCQ दिए हैं वो वाले करना, इतना ही बहुत है, इतना कर दोगे। उसके बाद टाइम मिल रहा है तो आप और कर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और जब भी आप MCQ, जब आप थ्योरी पढ़ रहे हो तभी आपको उसका सोचना है कि यार इसके ऊपर MCQ बन सकता है कि नहीं बन सकता। अगर बन सकता है तो वैसे भी आप थोड़ा सा प्लान कर सकते हो कि एकदम अच्छे से पढ़ोगे तो MCQ क्या होता है बेसिकली, अलग से MCQ कुछ प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं होती। आपका थ्योरी अच्छा है, आपका प्रैक्टिकल अच्छा है, आपके कंसेप्ट क्लियर है, तो आप वैसे भी MCQ solve कर सकते हो। जो बड़े बड़े क्वेश्चन में एक एडजस्टमेंट होता है वही तो ये लोग MCQ बना के पूछते हैं। यहाँ पे जो बड़े बड़े क्वेश्चन में एडजस्टमेंट रहते हैं, 10 एडजस्टमेंट रहेंगे, उसमें से ही एक एडजस्टमेंट निकालेंगे और 2 मार्क्स का या 1 मार्क्स का MCQ बना देते हैं। तो MCQ के लिए कुछ अलग से नहीं करना, ICAI के जो क्वेश्चन है वो सब अच्छे से सॉल्व करने हैं। बाकी आपको कुछ ज्यादा, अगर आपके पास बहुत टाइम है तो मैं ना नहीं बोलूंगा, आपको कर सकते हो, ठीक है। फिर वर्किंग नोट की बात करें सर, वो टोटल इनकम के जो बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं उसमें सर वर्किंग नोट बनाने पड़ते हैं क्या? बिल्कुल बनाने पड़ते हैं। अगर आप वर्किंग नोट नहीं बना रहे हो तो मतलब आप ये समझो कि आप 5 से 6 मार्क्स का अपना बलिदान देके आ गए हो एग्जाम के दिन। क्या मैं बोल रहा हूँ, 5 से 6 मार्क्स का आप खुद ऐसा सेल्फ छोड़ के आ गए हो कि भाई मुझे नहीं चाहिए मार्क्स, 5 से 6 मार्क्स में बात करो। वो वर्किंग नोट कैसे बनाए सर? एक सेकंड पॉज करता हूँ, वीडियो पॉज नहीं करता हूँ, ये रुक जाएगा ऑटोमेटिकली। ये आपने टोटल इनकम का बनाया, ये income from salary, house property, PGBP, capital gain, total income. यहाँ पे आपको जो जो एडजस्टमेंट है, यहाँ पे नीचे और भी एडजस्टमेंट रहेंगे। ये 1 2 3 4 नोट लिख दिया। अभी नीचे जाके आपको नोट्स में पहला नोट्स क्या है, दूसरा नोट्स क्या है, वो लिखना है। सर अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं क्या नोट्स? बिल्कुल लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सेक्शन नंबर याद है, याद रखने की कोशिश करना। सेक्शन वाइज सीट मैंने आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे डाला हुआ है, आप डाउनलोड कर सकते हो जाके, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा आपको। सब सेक्शन है, उसके रिलेटेड कौन से टॉपिक का सेक्शन है, उसके बाजू में ब्लैंक स्पेस है जहाँ पे आप कुछ अपना लिख सकते हो, एडिट कर सकते हो, ताकि वो 10 पेज में आपका पूरा इनकम टैक्स रेडी हो जाए। करेक्ट है। तो मैं ये बोल रहा था कि आपको क्या करना है, ये जो नोट नंबर 1 है, तो नोट्स में नीचे जाके जब आपका क्वेश्चन खत्म हो जाता है तो आपको नोट्स 1 2 3 4 हर एक नोट्स के बारे में डिस्क्रिप्शन देना है। भले ही बहुत बेसिक डिस्क्रिप्शन होगा चलेगा। जैसे आपका वो कैश 10,000 रुपये से ज़्यादा आप कैश में पेमेंट करते हो तो सिंपल सी लाइन लिख दो चलेगा, एज पर this section इससे ज़्यादा कैश आपने पेमेंट किया है तो आपको डिसअलाउ हो जाएगा। सिर्फ सिंपल इतनी लाइन लिखोगे तो भी चलेगा, पर उससे आपके मार्क्स नहीं कटेंगे, नहीं तो अदरवाइज आपके मार्क्स कट सकते हैं। सेक्शन की बात करें, सही सेक्शन आता है तो लिखो, गलत सेक्शन कोट मत करना भाई, रिवर्स इफेक्ट पड़ेगा, बहुत सारे मार्क्स कट जाएंगे। गलत सेक्शन आपको कोट नहीं करना एग्जाम में। सही आता है तो बिल्कुल लिखो, इंप्रेशन पड़ता है, थोड़ा अच्छा लगता है पेपर पर, गलत तो कभी मत लिखना। As per provision of income tax act लिख दो चलेगा। एज पर this section जरूरी तभी है जब आपको आता है, अगर आपको नहीं आता, आप कंफ्यूजन में हो भाई, अवॉइड करो, कोई तकलीफ नहीं, ठीक है। फिर बात करते हैं RTP, MTP, past paper. जैसे मैंने आपको बताया RTP मॉक टेस्ट पेपर, क्योंकि क्रूशियल क्या होता है, आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करने, प्रैक्टिकल क्वेश्चन यहाँ पे आपको अच्छे खासे मिल जाते हैं। Revision test paper, mock test paper और past paper. Most of question आपने जो पहले मॉड्यूल वगैरह में किए हैं वही रहते हैं, पर 2-4 क्वेश्चन नए आते हैं जिसकी प्रैक्टिस रहेगी तो आपके लिए अच्छा रहेगा। फिर सर टेस्ट देने का क्या नहीं, बिल्कुल देने का, 100% देने का। इनकम टैक्स में टैक्स टेस्ट देना बहुत जरूरी है, मतलब पूरे टैक्सेशन की बात कर रहा हूँ, टेस्ट देना बहुत जरूरी है। तो सर क्या टेस्ट देने के लिए कोई Test series ज्वाइन करने का क्या? मेरा पर्सनल ओपिनियन है कोई जरूरत नहीं है। टेस्ट का पर्पस क्या होता है कि आप एक ऐसे एटमॉस्फेयर में बैठ रहे हो जहां पे आपको नहीं पता आपको आंसर क्या देना है, आपको नहीं पता कि आपका आंसर क्या है, आप खुद अपना दिमाग लगा के आंसर दे रहे हो। एक चीज बताता हूँ, बेसिक से चीज बताता हूँ, अपना माइंड कैसे वर्क करता है। अपना माइंड वर्क करता है दो तरीके से। एक तरीका यह है कि वो अपने अंदर इंफॉर्मेशन गैदर करता रहता है, मतलब सब कुछ इनपुट करता है, और दूसरा उसका वे है जिससे वो इंफॉर्मेशन को क्या करता है, आउटपुट देता है, मतलब निकालता है। हम लोग अपना स्टडी पर्पज, अब जब भी हम लोग पढ़ते हैं हम लोग क्या करते रहते हैं, हम लोग बुक खोलते हैं और अंदर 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 लेते रहते हैं चीज, पर कभी हम लोग ये प्रैक्टिस करते ही नहीं कि उसको बाहर कैसे निकाले। हम लोग क्या करते रहते हैं, अंदर अंदर हर चीज अंदर लेते रहते हैं, पर हम लोग ये प्रैक्टिस नहीं करते कि हम लोग उसको बाहर कैसे निकाले। पर एग्जाम में आपके सामने बुक खुला नहीं रहेगा, अनलेस वो ओपन बुक पेपर है, बुक आपके सामने खुला नहीं रहेगा, तो आपको वहां पे क्या प्रैक्टिस करना है कि आपको बाहर कैसे निकालना है, जो आपने इंफॉर्मेशन अपने अंदर डाला था उसको बाहर कैसे निकालना है, अपना काम ये होना चाहिए। तो उसके लिए टेस्ट काम आता है, Test series की कोई जरूरत नहीं है। आप अपने कोई भी पास्ट एग्जाम का पेपर ले लो या फिर मॉड्यूल में से 5-6 क्वेश्चन ले लो, जिसके क्वेश्चन आपके आप फोटो ले लो और क्वेश्चन को सॉल्व करने की ट्राई करो, बस ये मोर देन इनफ है। इतना ही जरूरत होता है कि प्रैक्टिस करना है कि अपने जो इन्फॉर्मेशन अंदर डाला था वो सही टाइम पे बाहर निकल रहा है कि नहीं निकल रहा। इसका और बेस्ट एग्जाम्पल है जब आप रिवीजन करने जा रहे हो, नेक्स्ट पॉइंट है, जब आप रिवीजन करने जा रहे हो तो आपको वापस बुक खोल के नहीं देखना, आपको पहले खुद आंख बंद करके सोचना है कि भाई जो मैं सेक्शन पढ़ने जा रहा हूँ उसके बारे में मेरे को क्या क्या चीजें याद है।
जो सेक्शन मैं पढ़ने जा रहा हूँ उसके बारे में क्या क्या चीज़ें मुझे याद है। अगर मुझे याद आ रही है तो फिर एक बार देख लो और आगे बढ़ो, अगर नहीं याद आ रही तो उसके ऊपर और एम्फेसिस करो, क्योंकि एग्जाम के टाइम अपने को आंख बंद करके निकालना है। आंख बंद करके मतलब बुक सामने नहीं रहेगा ना। और दूसरा इसका फायदा क्या होता है टेस्ट और रिवीजन का, जो पेपर होता है वो कम टाइम में आपको पूरा कर सको। मतलब आपका 3 घंटे का पेपर है, आप 3.5 घंटा तो नहीं ले रहे हो, आपका 3 घंटे के अंदर अंदर सब चीज़ें कंप्लीट हो जानी चाहिए। उसके लिए टेस्ट काम आते हैं। तो उसके लिए कोई कहीं पे मैं भी अपनी Test series अनाउंस कर रहा हूँ, तो ऑब्वियसली बात है मेरे स्टूडेंट्स लोगों को तो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, बट बाहर वालों को भी मैं सोच रहा हूँ, बट कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खुद दे रहा हूँ और मैं खुद बोल रहा हूँ कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप सेल्फ डिसिप्लिन रह के नहीं कर सकते, अगर आप मतलब सेल्फ डिसिप्लिन बैठ के नहीं कर सकते क्वेश्चन तो ही लो, अगर आप कर सकते हो तो भाई कोई ज़रूरत नहीं है। आप पास्ट एग्जाम के पेपर उठाओ, उसको सॉल्व करने बैठो, मॉड्यूल के क्वेश्चंस के फोटो खींच लो, मतलब आपको पता रहेगा ये 5 मार्क्स का आ सकता है तो 5 मार्क्स के हिसाब से फोटो खींच लो और सॉल्व करने बैठ जाओ। बस यही इसका पर्पस है कि आपने जो इनपुट दिया है वो आउटपुट हो रहा है कि नहीं, मतलब जो अंदर इंफॉर्मेशन डाला है वो सही टाइम पे बाहर आ रहा है कि नहीं आ रहा, बस इतना ही काम है। करेक्ट है। फिर बात आती है how to remember all the provision. जितने भी प्रोविजन, इतना सारा सब कचरा डाला हुआ है, कैसे याद करे, कैसे रिमेंबर रखे। एक ही तरीका, 5 बार रिविजन कर लेना, हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। 5 बार रिवीजन कर लेना, सब याद आ जाएगा, मतलब मोस्ट ऑफ चीज याद आ जाएगी। और आपको ऐसा लगेगा, पता है एग्जाम जब तक नहीं होगी ना, आपको लगेगा सर मेरे को ये भी नहीं आता, वो भी नहीं आता, ये भी नहीं आता। उसका बेस्ट सॉल्यूशन बताता हूँ, अपने को 100 में से 100 मार्क्स नहीं लाने मेरे भाई, अपने को 100 में से 100 नहीं लाने। कुछ थोड़ा बहुत हो भी गया तो चल जाएगा, जितना आ रहा है उतना अच्छे से। अभी तो सब पढ़ना है, मैं एग्जाम के एक दिन पहले की बात कर रहा हूँ। आपको ऐसा लगेगा एग्जाम देने जाओगे तब तक भी लगेगा कि ये भी बाकी है वो भी बाकी, पड़ा रहने देना भाई, ठीक है, क्योंकि आपके पास समरी नोट्स रहेगा, आपने सब पढ़ लिया 1.5 दिन, फिर भी आपको लगेगा यार ये कंसेप्ट मेरे को इतना अच्छे से नहीं आता। भाई ठीक है, नहीं आता कोई बात नहीं, अपने को 100 में से 100 नहीं लाना है, अपने को कितना लाना है, 70 आ गया बहुत है भाई, खुश रहो, कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर आप रैंकर कैटेगरी के हो तो आप 90 के लिए सोचो, पर मैं अपने नॉर्मल अपने जैसे लोगों की बात कर रहा हूँ, भाई 70 आ गया बहुत है भाई, खुश रहो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो उसके लिए क्या करना है, एक समरी नोट्स बना लो, उसको बार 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 रिवाइज करते रहो, जितनी भी ज्यादा बार। कोई भी रैंकर का आप इंटरव्यू देखोगे, कोई भी रैंकर क्या बोलता है कि मैंने एक छोटे नोट्स बना लिए थे, उसको बार बार रिवाइज करते रहो भाई। कोई भी अपना सीए के सिलेबस में, सीएस के सिलेबस में, सीएमए के सिलेबस में कोई भी चीज रॉकेट साइंस नहीं है, कोई एकदम हाईफाई कोई चीज नहीं है भाई। अकाउंट्स टैक्स ही हम लोग पढ़ रहे हैं, पर तकलीफ क्या है, सिलेबस इतना वास्ट है, सिलेबस इतना वास्ट है जिसकी वजह से वो चीजें रिकलेक्ट नहीं हो पाती। उसके लिए अपने को एक समरी नोट्स बनाना है, उसको बार बार रिवाइज करना है, आपका काम बन जाएगा।
ठीक है, अभी कुछ चीज़ बता रहा हूँ कि सर रात में पढ़े या दिन में पढ़े, ये भी एक चीज़ होती है ना सर, रात में पढ़े या जब आपको सही लगता है। मेरा प्रेफरेबली चीज़ मैं क्या करता हूँ, मुझे मॉर्निंग जमता है, सबका अपना अपना होता है, मुझे मॉर्निंग जमता है। अगर आपको रात में जम रहा है तो आप रात में पढ़ो। सेकंड चीज़ एक होता है कि सर कैसे पढ़े, सर चलते चलते पढ़े क्या? चलते चलते तभी पढ़ो जब आपको नींद आ रहा है, अदरवाइज क्या आपका फोकस नहीं रहेगा। अगर आप चलते चलते रहोगे तो आपका इधर उधर ध्यान जाता है। चलते चलते तभी पढ़ो जब आपका नींद आ रहा है, तो आप चल सकते हो ताकि आपका थोड़ा नींद उड़ जाए, अदरवाइज चलने की जरूरत नहीं। दिन में कितने सब्जेक्ट रखे सर? दो सब्जेक्ट। दो सब्जेक्ट रखने चाहिए, एक प्रैक्टिकल एक थियोरी, ताकि आपका क्या हो सके, मन लगा रहे। यार एक ही सब्जेक्ट एक 3-4 घंटे के बाद आपको क्या होगा, कुछ नहीं अंदर जाएगा। ह्यूमन माइंड है आपका, मेरा माइंड नहीं, सबका माइंड वैसा ही है कि एक चीज को बार बार आप वही देखते रहोगे तो दिमाग में जाना बंद हो जाएगा। फिर हम लोग बात करते हैं in which sequence things to do, भाई कौन से सीक्वेंस में हम लोग चैप्टर को पढ़े, मतलब आपके इनकम टैक्स की मैं बात कर रहा हूँ, कौन से सीक्वेंस में आपको सब चैप्टर पढ़ने हैं। तो देखो सबसे पहले तो जो फर्स्ट 3 चैप्टर है वो आपको उठा लेना है। फर्स्ट 3 चैप्टर का मतलब क्या होता है, आपका सबसे पहला चैप्टर कौन सा है, बेसिक्स ऑफ इनकम टैक्स। वो भाई मजाक मत लेना, उसमें से 4-5 मार्क्स के क्वेश्चन 100% आएंगे। जैसे क्वेश्चन कौन से हो गए आपके, मार्जिनल रिलीफ का क्वेश्चन हो गया, टैक्स रेट पूरा दुनिया भर का उधर ही दिया हुआ है, सरचार्ज के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अभी जो सरचार्ज में अमेंडमेंट आया है उसकी वजह से। फिर आपका कुछ डेफिनेशन है, मैक्सिमम मार्जिनल रेट क्या होता है, एवरेज रेट क्या होता है, फिर आपकी कुछ डेफिनेशंस आ जाती है। फिर आपका सेक्शन 115 BBE जो है ना, कौन सा सर 115 BBE, वो टैक्स रेट 60% प्लस 25% प्लस 4%, उसमें से MCQ बहुत सारे हैं केस, वो 100 केस स्टडी वाले में। तो आपको फर्स्ट 3 चैप्टर ये खत्म करने हैं, इसमें से नहीं नहीं तो आपका 10 to 12% का इनकम टैक्स इधर से ही आने वाला है। चैप्टर 2 में रेसिडेंशियल स्टेटस इस बार बहुत इंपॉर्टेंट है, दो अमेंडमेंट है, एक डीम रेजिडेंट का कंसेप्ट है और दूसरा कौन सा कंसेप्ट है, वो एक्सेप्शन था ना बेसिक कंडीशन के सेकंड एक्सेप्शन में 120 डेज वाला, आप मैराथन में देख सकते हो, मैंने पूरा फटाफट रिकैप करवाया हुआ है, वो आपको बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा इस बार रेसिडेंशियल स्टेटस में से क्वेश्चन आना। फिर आपका चैप्टर 3 में से दो कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्रीकल्चर इनकम वाला, बाकी सब भी इंपॉर्टेंट है, ये वाले ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो 10AA SEZ वाला मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया था, SEZ वाला कंसेप्ट और कौन सा एग्रीकल्चर इनकम वाला कंसेप्ट, ये दो इंपॉर्टेंट है। ये 3 चैप्टर जब आ जाते हैं तो मैं एक प्रेफर करता हूँ आप सबसे पहले PGBP उठा लो। PGBP एक ऐसा चैप्टर है ना जो आपको बहुत जगह पे दिखेगा, है भी बड़ा तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा, पर इजी है भाई, इतना टफ नहीं है। मेरे स्टूडेंट्स को आप पूछ सकते हो भाई PGBP बड़ा है पर इजी है, टफ नहीं है। उसे बहुत सारी चीजें याद करनी पड़ेगी, पर वो रिटर्न भी तो उतना देगा, वो रिटर्न भी तो उतना देगा, उतने मार्क्स का क्वेश्चन भी एग्जाम में आएगा। फिर PGBP उठा लेने का, PGBP के दो भाई है, सेट ऑफ और क्लबिंग, जो 1-1.5 घंटा रिवाइज करने को लगता है उससे ज्यादा कुछ नहीं लगता। मैंने आपको क्लबिंग कैसे सिखाया था, अगर आपको ये 10 पॉइंट आते हैं तो आपको क्लबिंग आता है, नहीं तो नहीं आता। सेट ऑफ अपना 2-3 पेज में खत्म हो जाता है, तो सेट ऑफ और क्लबिंग 1.5-2 घंटे में आपका रिवाइज हो जाएगा। साथ में कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना। क्वेश्चन कैसे प्रैक्टिस करना है, जब मॉड्यूल में आप फर्स्ट टाइम करोगे तभी आपको जहाँ पे आपको दिक्कत आई थी कुछ, तो वो क्वेश्चन पे स्टार लगा देना कि जब मैं नेक्स्ट टाइम करूँ, या कोई एडजस्टमेंट में आपको दिक्कत आई थी तो उसको हाईलाइट कर देना कि भाई यहाँ पे मेरे को प्रॉब्लम आई थी, ये चीज मेरे को वापस करनी है, समझो। तो वैसे आप कर सकते हो। तो यहाँ पे आपके 6 टॉपिक हो जाएंगे। फिर आपको क्या करना है, return of income. Return of income ये सब जो पीछे चैप्टर है लोग उसको मजाक में ले लेते हैं कि भाई ये तो क्या, ये तो ठीक है। रिटर्न ऑफ इनकम में से 2 से 4 मार्क्स का क्वेश्चन हर एग्जाम में आएगा ही आएगा, जरूरी है। फिर TDS, TCS, advance tax, ये दोनों चैप्टर मिला के 6-8 मार्क्स का आ जाएगा, तो ये कर दो। फिर बचे हुए आप अपने ऑर्डर से कर सकते हो, कैपिटल गेन, अदर सोर्स या फिर डिडक्शन वगैरह जो भी अपने ऑर्डर से कर लो, सैलरी, हाउस प्रॉपर्टी, तो उस हिसाब से हो जाएगा। सबसे पहले ये 3 चैप्टर कर लेना क्योंकि ये बेस है, यहाँ से टैक्स रेट, फिर PGBP, फिर वो 2 चैप्टर, फिर TDS, TCS और वो वाला चैप्टर, और फिर लास्ट में रिटर्न ऑफ इनकम। और उसके बाद जो आपको सीक्वेंस अच्छा लगता है, हाउस प्रॉपर्टी वगैरह छोटे छोटे चैप्टर है वो खत्म कर देना, तो वहां से आपका बन जाएगा। फिर आपको टोटल इनकम के सर क्वेश्चन कैसे करें यार, बहुत बड़े दिन का एक क्वेश्चन अभी से आप एकदम वो बना लो, एक शेड्यूल बना लो अपने घर के ऊपर, ऐसे चार्ट लगा दो। मैं आपको अपना वेबकैम हटा के बताता हूँ, ये देखो मैंने यहाँ पे लगा के रखे हैं, ये देखो ऐसे एक चार्ट लगा दो। उसमें आपको क्या लिखना है, आपको सिंपल सी चीज लिख देनी है। एक सेकंड, बराबर तो है, देखो देखो, आपको क्या करना है, वो चार्ट लगा देना है, उसमें आप लिख दो कंपटीशन क्वेश्चन, आज के दिन का डेट लिख दो, मैंने टिक कर देना है कि ये क्वेश्चन, ये दिन मैंने कंपटीशन का क्वेश्चन किया, नेक्स्ट डे किया, नेक्स्ट डे किया, नेक्स्ट डे किया। जरूरी है डेली आपको कंपटीशन का क्वेश्चन करना ही पड़ेगा, तो आपका आराम से 10-12 दिन में सब कंपटीशन के क्वेश्चन हो जाएंगे। स्टार्टिंग में जो छोटे छोटे क्वेश्चन है वो करो, फिर बड़े बड़े करो, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। अगर आपके आगे के कंसेप्ट क्लियर है तो आपके पीछे के भी आंसर आ जाएंगे। फिर गिफ्ट फ्रॉम Taxxcenter, मैं आपको एक गिफ्ट देने वाला हूँ। क्या गिफ्ट देने वाला हूँ, एक मैराथन मैंने पार्ट 1 डाल दिया है डायरेक्टली फ्रॉम स्टडी मटेरियल। आप स्टडी मटेरियल खोलो, आपके सब आंसर, मतलब हर लाइन बाय लाइन मैंने रिविजन कराया है आपको। चैनल पे या लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ये वीडियो के, आप वहां से देख सकते हो। फिर आपको पार्ट 2 मिलने वाला है जिसमें CA inter के 4 चैप्टर रहेंगे और CS executive के बचे हुए जितने भी चैप्टर है वो पार्ट 2 में रहेंगे। फिर GST का मैराथन भी प्लान है। अभी आप सब स्टूडेंट्स लगे हुए कि भाई अभी आपने बोला था 10 दिन में आ जाएगा, 10 दिन में क्यों नहीं आ रहा? अरे भाई मेरी भी तो कुछ पर्सनल <laughs> वो होती है ना, अभी मैं पूरा 10 घंटा उसके लिए मेरे को रिकॉर्डिंग करना पड़ेगा, उतना मेरा भी टाइम टेबल अलाउ करना चाहिए। मेरे फैमिली में क्या प्रॉब्लम चल रहा है मेरे को ही पता है, आप लोग वो सुनने को तैयार ही नहीं हो। भाई मैंने बोला है आएगा, पेपर भी पोस्टपोन हो चुका है तो आएगा, क्यों नहीं आएगा। जब मैंने पार्ट 1 10 घंटे का डाला है तो पार्ट 2 भी मुझे डालना है, और मुझे क्यों नहीं डालना भाई, मेरा भी तो फायदा होता है, मेरे को क्यों नहीं डालना। पर मेरा भी टाइम टेबल थोड़ा समझो, अलाउ करना चाहिए, तो मैं नेक्स्ट पक्का डालने वाला हूँ।
जीएसटी का मैराथन भी आएगा और आपका इनकम टैक्स का पार्ट 2 भी आएगा, ठीक है। तो ये नोट पे मैं ज़्यादा आपका टाइम ना लेते हुए, आपको कोई भी डाउट है तो इंस्टाग्राम Taxxcenter पे जाओ और कोई भी डाउट है तो पूछो, मैं आपका रिप्लाई करूंगा। और एक और चीज़ भाई, मैं अपने वीडियो के यूट्यूब पे एनालिटिक्स देखता हूँ जिसमें मेरे 70% जो वीडियो देखते हैं वो लोग वो है जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल। कर लो यार, क्या फ़र्क पड़ता है, आपको तो सिर्फ एक क्लिक दबाना है, हमारे लिए थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा। चलो, thank you, thanks a lot for watching this video, take care, bye bye, God bless you.